स्वरा भास्कर जी, कई दिन हो गए, कोई डायलॉग सुनाइए ना अच्छा सा।
जो चीज गलत है वो गलत है, उस पर हमें और ज्यादा डिबेट करने की जरूरत नहीं है।
अच्छा है, बहुत बढ़िया डायलॉग आपने सुनाया। लेकिन जब Israel पर Hamas के आतंकियों ने हमला किया तो स्वरा को गलत नहीं लगा, बल्कि ये कहा दोस्तों कि शोक मनाने वाले लोग पाखंड हैं। मगर पाखंडी कौन है, जरा सोचिए और देख लीजिए। Israel ने Hamas के केंद्र Gaza पर जब हमला करना शुरू किया तो उन्हें अपना डायलॉग याद आने लगा और फिर बयान देने लगी दोस्तों। लेकिन स्वरा की खबर बस इतनी सी नहीं है, बल्कि उसे एहसास हो रहा है कि जिस मोदी को पानी पी पी कर वो कोसती थी, गाली देती थी, आज उसी मोदी के भारत में वो सुरक्षित महसूस कर रही हैं। एक प्रकार से कहें तो वो मोदी भक्त हो गई हैं। और स्वरा भास्कर एक ऐसी शख्सियत है दोस्तों जिसने मोदी को कोसने के लिए क्या कुछ नहीं कहा, जरा सुनिए ना।
मेरे लिए जो विचारधारा बीजेपी और संघ परिवार की है वो एक हिंसक विचारधारा है।
लगातार ये मोदी सरकार को बदनाम करती रही।
दुख की बात है कि इन तीन सालों में जो स्थिति है वो बेहतर होने के बजाय और बुरी हुई है।
इतना ही नहीं, लगातार ये अफवाह फैलाती रही कि देश में डर का माहौल है।
जो भी हमें डर था, जो भी वो अनस्पीकेबल फियर था, वो है।
और सीएए के मामले में दोस्तों मैं आपको दिखा रहा हूं, प्रधानमंत्री को इशारों इशारों में नालायक तक कहा।
दादियां और नानियां यहाँ रूठी हुई बैठी हैं। ये जो नालायक पोते हैं और बेटे हैं, इनसे इतना नहीं हुआ कि ये बोल देते कि दादी अम्मा दादी अम्मा रूसा रूसी छोड़ दे, सीएए NRC वापस ले लूं तो विरोध की मुट्ठी खोल दे। इतना सा नहीं हो पाया। मैं सोच रही थी कि कोई इतना नालायक कैसे हो सकता है।
देख रहे हैं ना, अब मैं आपको एक ट्वीट दिखाता हूं। इस ट्वीट में स्वरा भास्कर ने प्रधानमंत्री मोदी को Jinnah कहा, देख लीजिए Jinnah. और PM Modi के खिलाफ जहर उगलते हुए यह भी लिखा कि देश को एक नया प्रधानमंत्री चाहिए। और उसके बाद यह ओपिनियन भी दे दिया कि Rahul Gandhi ही अच्छे प्रधानमंत्री बनेंगे। बयान सुन लीजिए।
मुझे लगता है कि Rahul Gandhi बहुत अच्छे प्रधानमंत्री बनेंगे।
लेकिन आज जानते हैं स्वरा भास्कर को प्रधानमंत्री मोदी का भारत अच्छा लगने लगा है, मगर इसके बाद भी स्वरा भास्कर ने एजेंडा फैलाना कम नहीं किया। और आज मैं इसी को डिकोड करूंगा, इसी डबल स्टैंडर्ड को आपके सामने रखने वाला हूं।
साथियों नमस्कार, मैं Harish Chandra Burnwal. Hamas Israel युद्ध ने भारत के लिए एक बहुत बड़ा काम किया है, बल्कि अगर और प्रिसाइसली बोलूं तो प्रधानमंत्री मोदी के लिए, इस सरकार के लिए बड़ा काम किया है, क्योंकि बैठे बिठाए दोस्तों जो प्रधानमंत्री मोदी को भारत को बदनाम करते हैं ना, उन्हें एक्सपोज कर दिया है। साथ ही ये भी जाहिर किया कि जहर लिए, अपने मन में जहर लिए ये लोग कितने घातक हैं और किस प्रकार से नैरेटिव फैलाने का काम करते हैं। और हम सब जानते हैं दोस्तों कि किस प्रकार से 7 अक्टूबर को चोरी छिपे Hamas के आतंकवादियों ने Israel पर हमला किया। ऐसी बर्बरता जिसकी कल्पना करना मुश्किल है। और अब तो दोस्तों इसका, इसका वीडियो भी कई बार देखने को मिलता है, वो देख भी नहीं सकते। अब जाहिर है इसका जवाब तो Israel को देना था, कोई भी देश देता, अगर किसी पर भी हमला होता तो वो तो उसका जवाब देगा ना, तो Israel ने भी दे दिया। अब डबल स्टैंडर्ड देखिए, Hamas के आतंकी हमले पर तो Swara Bhasker मुंह में दही जमाकर बैठी रही, लेकिन जैसे ही Israel ने धावा किया, धावा बोला, Swara Bhasker Israel को पूरी हिंसा के लिए दोषी बताने लगी और उसे एक तरह का दोगलापन तक बता डाला। आप Swara Bhasker की देखिए रिपोर्ट वगैरह, दुनिया में Hamas के आतंक पर लोगों की प्रतिक्रिया को Swara Bhasker पाखंड बता रही थी, जबकि Hamas के आतंकियों ने इजरायली नागरिकों के साथ क्या कुछ नहीं किया। मैं बार-बार इसीलिए बोल रहा हूं, आज भी वो वीडियो वायरल हो रहे हैं, नए-नए वीडियो आ रहे हैं, लेकिन Swara Bhasker की तो महिमा अलग है ना दोस्तों। उसने तो यहूदियों के पूरे के पूरे देश को आतंकी बताया था। आपको मैं ये पुराना ट्वीट दिखा रहा हूं, और ऐसी शख्सियत से क्या उम्मीद की जा सकती है। आप देखिए ना, Israel को आ, क्या कह रहे हैं, टेररिस्ट स्टेट। मगर ठहरिए दोस्तों, थोड़ा और दिखाना जरूरी है। इनकी नफरत की इंतहा देखिए। इस बार Gaza के अस्पताल पर Hamas का ही बम फट गया, मिसाइल वहीं पर गिर गया, ये तो पता चल गया ना, और उसमें सैकड़ों लोगों की जान चली गई, जिनमें बच्चे और महिलाएं थीं। तो इंस्टाग्राम पर मैं Swara Bhasker की बात बता रहा हूं, एक पोस्ट करके स्वरा अपनी बेटी की तस्वीर के साथ उस मां की भावना को जो Gaza में अपने बच्चे की मौत से आहत है, उसको लिखकर हम सबको ये बता रही हैं कि Israel में बहुत जुल्म हो रहा है, वो Hamas से भी बुरा है। आप सोचिए किस प्रकार से ये लोगों की भावनाओं से खेलते हैं, इसे अच्छे से समझने का प्रयास कीजिए।
बहुत लंबा चौड़ा पोस्ट किया है दोस्तों, और इसीलिए ये वीडियो बनाने की जरूरत पड़ी है। स्वरा भास्कर ने इस पोस्ट में लिखा है कि अगर उनका बच्चा Gaza में पैदा हुआ होता तो ऐसे समय में वो कैसे उसकी सुरक्षा कर पाती। और स्वरा ने इस पोस्ट में यह भी लिखा, आप देखिए, हर मां की तरह ही वह अपने बच्चे को निहार करके सुखी और संतुष्ट होती है, जैसे दुनिया की और माएँ होती है। और इसी पोस्ट में वो आगे क्या लिखती हैं आप देखिए, मैं अपनी बेटी के बारे में सोचती हूं कि यदि वो Gaza में पैदा होती तो उसकी सुरक्षा कैसे कर पाती, और मैं यही प्रार्थना करती हूं कि उसे ऐसी कोई स्थिति का सामना नहीं करना पड़ रहा है, और वो Gaza में उन बच्चों से अधिक खुशकिस्मत है कि उसकी ऐसी स्थिति नहीं मिली। मैं इसको अभी डिकोड करूंगा, पहले आप देखिए वो क्या लिख रही हैं। मैं इसको अंग्रेजी में ही पढ़ दे रहा हूं। I keep staring at the sleeping peaceful face of my baby girl, wondering how I would ever protect her if she were born in Gaza. आप देख रहे हैं ना। और एक चीज, आखिर में वो दुनिया के हर उस भगवान से प्रार्थना करती हैं जो उनकी आवाज सुन ले। अब मैं यहां पे ना आगे अपनी बात बताऊं दोस्तों, दो ट्वीट दिखाता हूं। एक मिस्टर सिन्हा का है, She wrote a whole paragraph just to explain how Hindu majority country Bharat is heavenly safer than Islamic countries for her Muslim daughter. और एक और ट्वीट दिखाता हूं, सोशल मीडिया से ही उठाया है। If someone had asked Swara Ahmed and left liberals a month ago, she would discussing how India is communal and unsafe for minorities compared to the Middle East and Gaza. One more term to Modi and left ideology will be dead. ये कह रहे हैं कि अगर महीने भर पहले कोई स्वरा भास्कर से ये पूछता ना कि भारत कैसा है तो कम्युनल बताती, और हो सकता है ये भी बता देती कि Gaza उससे ज्यादा सेफ है, लेकिन आज असलियत इसको पता चल रही है। मैं तो ये भी कहूंगा दोस्तों कि आज स्वरा भास्कर जिस भारत में खुद को सौभाग्यशाली मानती हैं वो तो मोदी का भारत है, लेकिन अगर सोचिए अगर इस पर Rahul Gandhi या INDIA अलायंस गठबंधन का राज होता, अगर वो सत्ता में होते तो वो तुष्टिकरण के चक्कर में क्या करते, फिलिस्तीन का समर्थन करते खुलकर, और उसके बाद युद्ध में बेवजह भारत को झोंक देते। यही सच्चाई है। लेकिन मोदी जी ने क्या किया आप देखिए, किसी का साथ नहीं दिया, आतंकी को आतंकी कहा और चुपचाप अपने भारतीयों को वहां से ले आए उठा करके।
कोई झगड़ा झंझट नहीं, अपने राष्ट्र का हित सर्वप्रथम, INDIA फर्स्ट। और इसीलिए मैं ये कहता हूं कि अगर स्वरा भास्कर Israel या फिलिस्तीन में फंसी होती ना, तो भारत सरकार उनको भी ले आती। ये शायद विश्वास है, लेकिन मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं। मान लीजिए इस युद्ध की परिस्थिति में स्वरा भास्कर अगर फिलिस्तीन में होती तो उनके प्रति तो बड़ा एकदम सिंपैथेटिक भाव है ना। तो आप मन में सोचिए और बताइएगा मुझे कि क्या स्वरा भास्कर फिलिस्तीन के लोगों की मदद करने के लिए वहां ठहरती या भाग आती INDIA? आप बिल्कुल इस बात का जवाब दीजिएगा दोस्तों कमेंट में, मैं देखूंगा कि लोग क्या सोचते हैं और जो मैं सोच रहा हूं वो सही है या नहीं, क्योंकि स्वरा भास्कर का तभी ये डबल स्टैंडर्ड पता चलेगा। अब एक बात आप देखिए दोस्तों इनके बैकग्राउंड से कि आज स्वरा भास्कर जिस देश में, जिस सरकार के दौर में खुद को सुरक्षित महसूस करके ईश्वर को धन्यवाद दे रही हैं, उसी प्रधानमंत्री मोदी की सरकार के बारे में जब सीएए लागू किया गया था तो NRC और सीएए को जोड़कर जो विरोध कर रही थी, उस समय ये क्या कहती थी, सुनना जरूरी है, सुन लीजिए।
मुझे नहीं भरोसा आ रहा है काम पर, हरकतों पर इस सरकार की।
ओके ओके ओके।
देख रहे हैं ना। और इसी विरोध प्रदर्शन के दौरान उनकी मुलाकात Fahad Ahmad से हुई, जिसमें उन्होंने जनवरी 2023 में शादी की घोषणा की। और Fahad Ahmad कौन है ये भी बता देता हूं, समाजवादी पार्टी के नेता हैं और प्रधानमंत्री मोदी के विरोध के दौरान सीएए NRC के आंदोलन की प्रेम कहानी के बारे में स्वरा भास्कर खुद एक वीडियो पोस्ट के जरिए इन्होंने बताया, आप देख लीजिए। और इस शादी में Rahul Gandhi, शशि थरूर जैसे नेता शामिल हुए थे। और इस शादी से जिस बच्ची का जन्म हुआ है दोस्तों, उसी की तस्वीर के साथ Israel Hamas युद्ध के बारे में ये मार्मिक पोस्ट लिखा है। अब स्वरा ने ऐसा क्यों किया है, यह सवाल भी बड़ा महत्वपूर्ण है कि आखिर स्वरा ने अपनी बच्ची का पोस्ट डालकर, तस्वीर डालकर ऐसा क्यों किया है। इसका कारण आपको Israel Hamas के युद्ध से पता चलेगा, बड़े ध्यान से देखिएगा, क्योंकि जिस तरीके से Hamas ने क्या किया, Hamas ने पहले हमला किया और उसके बाद जब Hamas पर हमला होने लगा तब वो बच्चों के वीडियो दिखाकर दुनिया से सहानुभूति ले रहा है। और उसी प्रकार से स्वरा भास्कर ने भी अपनी बच्ची की तस्वीर और मां के दर्द की भावना के शब्दों का इस्तेमाल किया है। वो खेल रही है, इन भावनाओं के साथ खेलने का प्रयास कर रही है। और वैसे तो स्वरा भास्कर Bollywood में दोस्तों कलाकार हैं, तो अदाकारी और डायलॉग से दर्शकों को रुलाने में ये माहिर है, लेकिन आज भी स्वरा भास्कर अपनी अदाकारी से विरोध का माहौल बनाने की कोशिश कर रही हैं और इसी अदाकारी का इस्तेमाल इसने सीएए और NRC आंदोलन के दौरान भी किया। उन्होंने अपने डायलॉग से एक नफरत का माहौल बनाने की कोशिश की। एक बयान सुना रहा हूं, सुन लीजिए।
कि ये जो C A N R C N P R है, ये एक टारगेटेड कानून है, इसका एक टारगेटेड एजेंडा है और टारगेट है भारत का जो मुसलमान समुदाय है।
लेकिन मजेदार चीज क्या है दोस्तों, आप ये समझिए, जिस सीएए NRC के नाम पर ये मुसलमानों को भड़काने का काम कर रही थी, उस सीएए NRC में लिखा क्या है ये इनको मालूम नहीं था, क्या नियम है इसकी कोई जानकारी नहीं थी, फिर भी ये सबको भड़काने का काम कर रही थी। ये बयान सुनिए।
जवाबदेही मेरी नहीं है।
NRC कहाँ है?
नहीं नहीं, जवाबदेही मेरी नहीं है मैम, जवाबदेही सरकार की है, क्योंकि ये बात हम नहीं लाए यहाँ पे।
NRC कहाँ है? आप सुनिए, आपने कहा कि NRC में इतने डरावने प्रोविजन हैं, तो मैं कह रही हूँ कि आप ड्राफ्ट दीजिए ना, मैं इस डिबेट को यहीं खत्म कर दूंगी।
मैम, ये बात हम नहीं लाए यहाँ पे। हाँ, असम, असम,
NRC का ड्राफ्ट स्वरा भास्कर के पास है, जीशान आपके पास है, तिग्मांशु धुलिया आपके पास है, आप मुझे ड्राफ्ट दे दीजिए, एनपीआर के सवाल दे दीजिए, मैं डिबेट यहीं खत्म कर दूंगी, मैं डिबेट यहीं खत्म कर दूंगी।
असम, असम हमारा काम नहीं है मैम। एक मिनट, हमारा काम नहीं है मैम। मैं सरकार में नहीं हूं, मैं एक नागरिक हूं। मेरा काम है इस देश के कानून का पालन करना और टैक्स भरना। मेरा काम ड्राफ्ट बनाना नहीं है।
तो आप हवा हवाई बातें क्यों कर रही हैं?
एक मिनट, मैं हवाई बातें नहीं कर रही हूँ, नहीं।
एन तो आप भड़काएंगे लोगों को।
अब मैं आपको एक और चीज दिखाता हूं। स्वरा भास्कर के मन में जो जहर है वो इस देश के बारे में समझ क्या है वो भी जरा सुन लीजिए।
यहाँ बस हिंदुओं की चलेगी, सिर्फ हिंदुओं की चलेगी, इतना ही है। ये, ये सब जो हो रहा है उसके पीछे कोई बहुत महान आइडियोलॉजी नहीं है।
जानते हैं, जो देश हिंदुओं के कारण सभी धर्मों के लिए सुरक्षित है, उसके बारे में ऐसा सोचना और कहना कि उनके कारण एक माहौल डर का पैदा हो रहा है, ये कहती हैं।
The, the fear that we had कि क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा, वो हो चुका है। हम एक ऐसे, हम एक ऐसे देश में हैं जहां हमारे देश के Supreme Court एक ही जजमेंट में ये भी कहता है कि बाबरी मस्जिद का गल-, टूटना अनलॉफुल था, और फिर उसी जजमेंट में उन्हीं लोगों को रिवॉर्ड भी करता है जिन्होंने मस्जिद तोड़ी थी। तो आ चुका है।
देख रहे हैं ना, अब इन परिस्थितियों में स्वरा भास्कर एक कॉकटेल की तरह है दोस्तों, विचारों का एक कॉकटेल जिसे इस देश के बारे में तभी समझ में आता है, यहां के विचार तभी समझ में आते हैं जब Gaza में, तालिबान में या Pakistan में मुसलमानों पर अत्याचार होता है, और तब जाकर इन्हें समझ में आता है कि हमारा हिंदुस्तान क्यों सुरक्षित है। और फिर भी ये लोग उसका विरोध करते हैं जिसने कोविड में सबकी जान बचाई। हर चीज में विरोध करते हैं, ये मैं आपको दिखा रहा हूं। और यही प्रधानमंत्री जब आतंकवादियों से आपकी रक्षा करता है तो उसके विरोध में क्या कुछ नहीं कहा जाता। सारी खबरें स्वरा भास्कर की दिखा रहा हूं और उसको बदनाम करने के लिए दोस्तों ये भी कहा जाता है कि उसकी सोच महात्मा गांधी के हत्यारे की तरह है। देख लीजिए रिपोर्ट। साथियों, प्रधानमंत्री का विरोध करना बड़ा आसान है और अदाकारी के साथ बोलना तो फिर तो लोग तो तालियां बजाएंगे ही ना, और कलाकार तो इसमें माहिर होता है। लेकिन 140 करोड़ देशवासियों की बातों को समझना, उसकी सेवा करना, उसकी इच्छाओं को पूरा करना और दुनिया भर के इन युद्धों से और इन परेशानियों से बचाना कोई अदाकारी नहीं है। उसके लिए बड़ा परिश्रम करना पड़ता है और ये बात Swara Bhasker जैसे लोगों को कभी समझ में नहीं आएगी और इसीलिए इस देश की जनता अच्छी तरह से समझती है। मैंने एक वीडियो आपको प्रकाश राज पर भी दिखाया था दोस्तों, लेकिन जब मैंने Swara Bhasker का की ये कहानी देखी, ये डबल स्टैंडर्ड देखा, तब मुझे लगा कि ये जो Bollywood के कलाकार हैं ना, ये सारे कलाकार, इनकी कोई अहमियत नहीं है। जब ये जुबान खोलते हैं ना, तब पता चलता है कि ये अंदर से कितने खोखले हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। आपसे निवेदन है साथियों कि आप मेरे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और इस बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। नमस्कार।